खबर राजधानी के मोती डूंगरी इलाकी से है जहां आनंद विहार गली के बाहर इस्थानी लोगों ने सीवरेश के पानी की समस्या को लेकर सडक पर जाम लगाकर विरोध प्रदर्शन किया प्रदर्शन की सूशना पाकर पहुँचे स्पी पुषपेंदर सिंग ने लोगों की समझाईश कर मामला शांत करवाया तो वहीं इसे बीच कॉलोनी वासियों की पुलिस कर्मियों से तीखी बहस भी हुई कॉलोनी वासियों का कहना है कि पिछले कई दिनों से लगातार नगर निगम को शिकायत कर रहे हैं लेकिन नगर निगम मामले पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है तो वहीं कॉलोनी वासियों के भारी विरोत को देखते हुए मौके पर नगर निगम की गाड़ी को भी बुलवाया गया तब जाकर कॉलोनी वासी शांत हो पाए